एवियम हमारे देश के उपर क्यों थोपा जा रहा है जनता के साथ भारतिय जनता के साथ धोका है एवियम मसीन की अब भारत में कोई आवसकता नहीं है और एवियम का पूरण रूप से वहिस्कार करें मेरे देश के सभी सोसल मीडिया बंधू मंचाशीन हमारे मारक दर्शक स्वामी दया संकर प्रिवराजद सुवेदार पीर सिंग चौहान जी सुवेदार जग्दिर सिंग जी और मित्रगंड वे प्यारे देश के नागरे को आपको मैं वन्दन करता हूँ प्रणाम करता हूँ जैहिंद बोलता हूँ अब कुछ दिनों के बाद हमारे देश में चुनाव होने वाले हैं क्योंकि हमारा देश एक लोग परजात अंत्र लोग तंत्रिक देश है और इस देश की जो अधिक से अधिक जो जनसंक्या है वो गाउं में बसती है जिसको हम 80% के करीब उसको आखते हैं हमारे देश की जनता के साथ ये बड़ा दुर्भागी की बात है कि एक अत्याचार हो रहा है लोगों की जो चाहत है उस परकार का चुनाव नहीं हो पा रहा है क्योंकि अभी स्वामी जी ने थोड़ी देर पहले कहा था कि मद्य परदेश के अंदर एक जगह पर 40 वोट पड़े जिन में से एक परत्यासी को 36 वोट गई और 4 वोट जो है केवन उसके जबकि वो 40 के 40 वोट उसके घर परिवाल की ही वोट थी और इस परकार का जो नियंतरन है यह जो एलेक्टरिक वोटिंग मसीन है उसके अंदर जो धंगले बाजी हो रही है इससे हमारे देश की जो लोकतांत्रिक सकती है उसको खतरा पैदा हो रहा है क्योंकििए लोकतांत उसको कोई तकलीप होती है बीमार हो जाता है तो एक अच्छे दोक्तर को ढूंबना चाहता है तो हम चाहते हैं यह देश की परचा चाहती है क्योंकि हमारे पास लोगों के फोन आये हैं कि हमें इस बार बिलकुल पारदर्शिता के साथ इलेक्शन करवाना है वोट डलवानी ह लेकिन जो इलेक्ट्रिक वोटिंग मसीन है उसके अंदर सुनने पाया के वीवी पैट भी लगा रहे हैं लेकिन हम यह कहते हैं यत्र मानव द्वारा निर्मित है इसके अंदर कुछ भी सेट किया जा सकता है कुछ भी हो सकता है आप उसमें फिक्स कर देंगे वो चीज अप पारदर्शिता की और जाना है और लोगों को यह आश्वस्त करना है कि चुनाव आयोग की जुमवारी एस पेशल वो इसको सही रूप से इसको जनता तक पहुंचाए क्योंकि जनता के हित के बात है अगर हम देश के नागरिक होने के नाते अगर हमको अपने हक अधिकार अ जाओ सकता नहीं है कि आमरीका चाइना दौारा जो है यह मुझे ऐटन एलक्त्रो फिए अपने अपने आपने इसके अंदर क्यों नहीं कराते से वह नहीं कराते हैं हमारे देश के ऊपर क्यों थोपा जा रहा है इसलिए मसीन का हम पुर्जोर विरोध करते हैं और हटाओ देश बचाओ हम यह चाहते हैं कि जिस परकार से एक डॉक्टर जो है इलाज नहीं कर इलाज के लिए जाते हैं तो उसको इलाज चाहिए तो अच्छे डॉक्टर से इलाज करना है तो हम भारत के नागरिकों से कि आप सजग हो और इवियम का पुर्ण रूप से वहिसकार करें आने वाले चुनाओं के अंदर आप सब एकत्रित हो करके एक ही आवाज कहें कि इवियम हटाओ देश बचाओ जैहिंद जैभारत बंदे मात्रम और इसके साथ साथ को माता को भी बच अच्छित करने के लिए यह जरूरी है दर्टी केंद्र प्रकाशी है दर्टी गंगा को माता इसको बचाना हम सब का करता गया है जैहिंद जैभारत बंदे मात्रम